सभी भाइयों को नमस्कार, राम राम, जय गो माता, जय हिंद। मैं Jamal dairy farm से मैं आपके लिए लाऊं बहुत अच्छी शानदार एक फर्स्ट लैक्टेशन, थनों की सफाई, आर्डर क्वालिटी बहुत ही शानदार फर्स्ट लैक्टेशन। जो वीडियो को पूरा वॉच करें, milking करके बताऊंगा पूरा। फर्स्ट लैक्टेशन, अभी दो दिन हुआ डिलीवरी को। बहुत ही शानदार एक अच्छी गाय माता, बाल दांत बच्ची, जिसकी थनों की सफाई भी आप देख सकते हैं, चारों थन अलग अलग है और पूरा आर्डर क्वालिटी देख सकते हैं, बहुत ही शानदार, शांत स्वभाव वाली, ठंडे स्वभाव वाली। फर्स्ट लैक्टेशन में बारीक सी आंख, बिल्कुल दो इंच के सींग, गर्दन लंबी, हम्प का साइज़, गल कमल शानदार, आर्डर क्वालिटी, एक मुठिया थन वाली। और ये अगर सेकंड में थर्ड में जाएगी तो एक 20 लीटर की एचएफ को फेल करने वाली है। तो अब आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार एक मेल को जन्म दिया है, मेल काफ वाली गाय माता है, बहुत ही शानदार अच्छी गाय माता, हाइट लंबाई इस, इसने जो फर्स्ट लैक्टेशन में जो हाइट बनाया है, ये मान के चलो करीबन सेकंड भी इतना शायद ही बना पाती है। हर गाय सेकंड भी नहीं बना पाती जितना इसकी जो मालिक ने देख रेख करके इसको बनाई है, बहुत ही शानदार। जब ये सात महीने की प्रेग्नेंट थी ना, जब से मैं इसको देख रहा हूँ, सात महीने की जब से प्रेग्नेंट थी, जब से इसको देख रहे थे हम, क्योंकि इसकी बहन और इसकी माँ भी हम ही लाए थे, अपने dairy farm पे आई थी। तो ये बहुत ही शानदार, हमको पता है ये बहुत शांत स्वभाव की रहती है और इसका पूरा ख़ानदान ही, और इसमें जो ये डबल कलर वाला सीमेंट डाला था ये भी बहुत शानदार था। तो हमको आज तो फीमेल की थी, लेकिन इसने मेल काफ दिया, ये भी बहुत बढ़िया एक dairy farm पे जाएगा, तब भी एक बहुत अच्छी नस्ल पैदा करेगा। शानदार बुल है, लंबाई हाइट, लंबे कान वाला है। और ये जो गाय माता है इसकी प्योरिटी को लेके चलें तो बहुत ही शानदार है। एक छोटे से सींग, सिर का उठाव, कान एकदम कट, कानों में घुमावदार कान है, बहुत ही जोरदार। और आर्डर क्वालिटी इसकी बहुत ही शानदार है, क्योंकि हम जो इसका दो दिन से milking निकाल रहे हैं तो बहुत ही शानदार आर्डर क्वालिटी, धार पावर शानदार है। और अब इसको इसके पाँव में ही बांध देते गाय माता के, तो इतनी शांत स्वभाव की है, ये बच्चे को चाटा करेगी और बहुत ही शानदार अच्छी शांत स्वभाव से milking निकालेंगे। अब आप देख सकते हैं, वीडियो को पूरा वॉच करें आखिरी तक। और इतनी शांत स्वभाव की गाय माता है, बहुत ही ठंडे स्वभाव की है। पूरा milking करके आपको बताएंगे, लीटर से नाप के बताएंगे। पर डे तेरह से चौदह लीटर मिल्क कैपेसिटी वाली गाय माता है। खाली बाल्टी भी आपने देख ली। अब आपके सामने पूरा milking होगा आपके सामने, बिल्कुल ठंडे स्वभाव वाली गाय माता। शानदार मेल काफ की भी प्योरिटी आप देख सकते हैं वीडियो के माध्यम से। बहुत ही शानदार मेल है और अब पूरा milking होगा आपके सामने। शानदार अच्छी मिल्क लाइन वाली है गाय माता। चारों थन की धार भी आप देख लो अलग अलग ये दो थन की है और ये उधर वाले दो थन की आमने सामने। बिल्कुल चारों थनों की आप धार भी दिखा देते हैं बिल्कुल। और बहुत ही अच्छी, ये कम से कम अच्छी खिलाई पिलाई करोगे चौदह से पंद्रह लैक्टेशन गाय माता के रहते हैं। और गाय माता बुढ़ी नहीं होती, लेकिन खिलाई होती है। बहुत सारे लोग खिलाई कम करते हैं, बाकी अच्छी खिलाई पिलाई कर, जैसी इसकी मालिक ने खिलाई करी है, ऐसी भाई साहब आप करोगे तो बहुत ही शानदार एक आने वाले समय में ये फीमेल देगी तो बहुत ही शानदार देगी, अच्छी डबल कलर फीमेल देगी। ये फ़र्स्ट इलेक्टेशन में, फ़र्स्ट इलेक्टेशन में चौदह लीटर दूध अवेलेबल है, चौदह लीटर फ़र्स्ट लैक्टेशन में अवेलेबल है। तो आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाना जा रहा हूँ भाई Jamal dairy farm पे कैसी कैसी गाय माता आपको देखने को मिलती है। और अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने ग्रुप फेसबुक पे शेयर कर दें, लिंक को आगे से आगे भेजें ताकि हर किसान भाई को अच्छी से अच्छी शानदार गाय माता मिल सके। तो आप देख रहे हैं आपके सामने milking हो रहा है, सौ परसेंट शुद्ध Gir मेल काफ वाली गाय माता, पर डे चौदह लीटर मिल्क कैपेसिटी में, बहुत ही शानदार अच्छी प्योरिटी वाली गाय माता है। थोड़ा दर्द भी होता होगा थनों को, वैसे तो बहुत ही शांत स्वभाव की है, लात वात मारना समझती भी नहीं है, बहुत ही ठंडे स्वभाव की है। थोड़ा दूध वूध ऊपर डाल देंगे तो उसको प्रेम से चाटा करेगी तो दूध भी बढ़िया दे देगी शांत स्वभाव से। और वैसे तो ठंडे स्वभाव की है फीमेल, बहुत ही शानदार है। फर्स्ट लैक्टेशन को क्या थोड़ी सी गुदगुदी होती है ना, थनों बहुत पुराने थन रहते तो थोड़ा अटकटा लग रहा होगा। मेल काफ के कान तो बहुत ही सुंदर लाजवाब मेल काफ है। अगर किसी ब्रीडिंग फार्म पे हो तो ये करीबन डेढ़ लाख, दो लाख, तीन लाख का है, लेकिन उतना बजट तो नहीं है अपना, बहुत ही कम बजट की है। बाकी आप देख सकते हैं मेल काफ वाली फर्स्ट लैक्टेशन गाय माता, बहुत ही सुंदर अदंत बालदांत बच्ची, बालदांत बच्ची आप देख सकते हैं, बिल्कुल शांत स्वभाव वाली, ठंडे स्वभाव वाली, बहुत ही प्यारी गाय माता है। पर डे चौदह लीटर मिल्क कैपेसिटी वाली male calf, Brazilian colour male, सौ परसेंट शुद्ध Gir.
वीडियो को पूरा वॉच करें भाइयों, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, चैनल की सदस्यता लें। जो भी भाई पहली बार उससे रिक्वेस्ट करता हूँ, चैनल की सदस्यता ज़रूर लें, बेल आइकन बटन दबाएँ ताकि आने वाला हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। किसी भाई को 10 15 गाय 20 गाय इकट्ठी लेना है, फिर भी अपने पास 40 से 45 का अवेलेबल है भाई साहब। कोई भी भाई आके अपने dairy farm पे तीन से चार टाइम milking निकाल के उसके बाद में ख़रीद सकता है। एक टाइम नहीं, तीन से चार टाइम milking देख के उसके बाद में गाय माता को ख़रीद सकता है। और ऑनलाइन वैसे जाती है। सोलापुर साइड किसी भाई को गाय चाहिए तो मेरा एक कस्टमर है, उनको एक गाय भेजना है सोलापुर। सोलापुर के लिए कोई भाई हो तो एक गाय मेरा जाएगा। अगर किसी भाई को चाहिए तो मुझे कॉल करें। और एक हैदराबाद भी, हैदराबाद भी एक कस्टमर के पेमेंट आया हुआ है मेरे पास, उनका भी एक गाय बुक है। और उधर का भी कोई अगर होएगा तो मैं आपको फिफ्टी परसेंट भाड़े में पहुंचा दूंगा। हैदराबाद और सोलापुर याद रखिएगा, कभी भी आपके पास आए एक दो दिन में मुझे बता दें तो मैं भेज दिया, साथ में फिफ्टी परसेंट किराए से भेज दूंगा। वैसे हैदराबाद का थर्टी टू थाउजेंड है और सोलापुर का twenty two thousand, fifty fifty भाड़ा आएगा दोनों भाई को। और अच्छी से अच्छी गौ माता ये सेल के लिए अवेलेबल है और ये फीमेल काफ वाली है, सेल के लिए रेडी है गाय माता। आप देख सकते हैं बिल्कुल शानदार अच्छी प्योरिटी के साथ, नाभि का साइज़, एक बॉडी स्ट्रक्चर, लंबाई, नरम एक शाइनिंग वाली, अच्छी नरम चमड़ी जो milking वाली आती है वो वाली गाय माता है। तो आप ऐसी गाय माता का कदर करें, बिल्कुल आगे से आगे शेयर करें। किसी dairy farm वाले भाई को मिलेगी जब भी बहुत ही शानदार फ़ायदा करेगी, क्योंकि फर्स्ट लैक्टेशन में चौदह लीटर milking, आगे बढ़ के ये पंद्रह सोलह पे जाएगी, सेकंड में सोलह पे सत्रह अट्ठारह लीटर दे सकती है। मान के चलो ये सत्रह सत्रह अट्ठारह लीटर मिल्क कैपेसिटी वाली गाय है, लेकिन आज अवेलेबल चौदह लीटर milking है इसका। कोई भी भाई मुझे वीडियो कॉलिंग में दो टाइम चार टाइम देख सकता है, उसके बाद में लोड करवाएं। Jamal dairy farm से एक बार सभी भाइयों को राम राम। वीडियो को पूरा वॉच करें कि पूरा milking देख सकें आप। वीडियो भी थोड़ा लंबा बन रहा है, पूरा वीडियो आपके सामने रहा है, ना काटा ना कुछ भी काट पीट नहीं की गई है, ना ही वीडियो रोका गया है, पूरा ए से जेड तक आपके सामने रहा है वीडियो। और milking भी देख सकते हैं।
फ़र्स्ट इलेक्ट्रेशन है, इसके कारण फेस तो नहीं चढ़े होंगे, बाकी आपके सामने लीटर लगा के बताएँगे। ये आपके सामने milking है। एक बिल्कुल बिना फेस का दूध है भैया, देख लो। दो, तीन, चार, पाँच, छ, ये सात। Thank you भैया, ये आपके सामने milking है। और एक बार गाय माता को देख लें, ये मेल काफ वाली गाय माता है। Jamal dairy farm की ओर से सभी भाइयों को राम राम, जय गौ माता।